Hello guys, I hope आप सभी अच्छे से होंगे और मज़े में होंगे। So in this video will talk about nihilism. इस वीडियो में हम nihilism के बारे में बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि nihilism एक्चुअल में है क्या, कहाँ से कैसे शुरू हुआ था और क्या इसकी फाउंडेशन है, और आज के जो है सोसाइटी में nihilism को हम किस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों को विद सम एग्जाम्पल्स हम आज इस वीडियो में समझने की कोशिश करेंगे। और मैं पहले ही आप सबको बता दूं, ये वीडियो थोड़ी लंबी होने वाली है शायद, तो प्लीज़ have patience और इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखें। I hope ये आपको कुछ ना कुछ इस वीडियो में आ, समझने को ज़रूर मिलेगा। So stay tuned and watch the video till the end guys. तो अगर हम nihilism को समझने की कोशिश करें, nihilism एक वर्ड को, nihilism वर्ड को अगर हम समझने की कोशिश करें तो nihilism जो है एक लैटिन वर्ड से बना है जो कि है निहाइल, जिसका बेसिकली मतलब होता है नथिंग। वहाँ से nihilism निकल करके आया है। अब बेसिकली समझने वाली ये बात है कि nihilism है क्या। Nihilism जो है वो एक फिलॉसफी में एक बिलीफ सिस्टम है जिसमें कि एक इंसान मानता है कि लाइफ का अल्टीमेट कोई भी मीनिंग नहीं है, कोई एम नहीं है, इस पूरे एग्जिस्टेंस का, पूरे यूनिवर्स का इसके पीछे कोई मीनिंग नहीं है, कुछ भी नहीं है, लाइफ is totally meaningless. ये एक nihilism मान करके चलता है। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन जो है, जो हम सबके सामने आता है, जो हम कोई भी इंसान अगर सोचेगा तो वो समझने की कोशिश करेगा तो उसे आइडिया लगेगा कि नाहिलिस्ट कोई इंसान क्यों बनता है या nihilism के पाथ पे कोई क्यों चलना शुरू कर देगा। तो बेसिकली ये कहा जाता है कि जब जब कभी भी किसी के साथ में कोई ऐसा कोई ट्रेजिक इवेंट होता है या कोई भी एक ऐसी चीज़ होती है जो कि इंसान के किसी भी बिलीफ सिस्टम को हिला करके रख दे या तोड़ करके रख दे, तो वहाँ से उस इंसान का एक किसी भी एक पर्टिकुलर चीज़ में, किसी एक चीज़ से उसका बिलीफ उठ जाता है, जब वो चीज़ टूट जाती है या जब उससे वो बिलीफ सिस्टम छीन लिया जाता है। क्योंकि अगर आप ध्यान से देखो, हम इंसानों ने अलग अलग पिलर्स होते हैं जिनके ऊपर हमने अपनी लाइफ को बेस किया हुआ होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। उनमें से कोई भी एक चीज़ में से जब हम मीनिंग हटा देते हैं या छिन जाता है मीनिंग, तो हम परेशान हो जाते हैं या हम सोचने लगते हैं, हम क्वेश्चनिंग करने लगते हैं अपने आ, उस चीज़ को लेकर के कि हमने उस चीज़ में किस तरीके से मीनिंग अपने आप को देने की कोशिश की थी और अब वो चीज़ नहीं है तो हम सफ़र करना शुरू कर रहे हैं, हमें सफरिंग हो रही है। और जब एक चीज़ में से वो मीनिंग को निकाला जाता है तो अपने आप ही इंसान क्वेश्चनिंग करते करते बाकी सारे पिलर्स पे या बाकी सारे अपने जो बिलीफ सिस्टम है उन पे भी क्वेश्चनिंग करने लगता है। और बेसिकली जब वो देखता है कि एक बिलीफ सिस्टम के जाने से जब मेरा ये हाल है तो इस तरीके से जब वो बाकी बिलीफ सिस्टम्स को देखता है या बाकी चीज़ों पे गौर करता है तो वो आइडिया लगा पाता है कि ये सारी चीज़ें भी अपने आप में इनका भी कोई बेसिस है नहीं, शायद मैंने अपने आप को ये चीज़ें सिर्फ मनवाई हुई हैं ज़बरदस्ती। तो अल्टीमेटली वो nihilism की तरफ चला जाता है। अब nihilism को अगर हम समझने की कोशिश करेंगे तो nihilism आज से कई सौ या कई हज़ार साल पहले भी nihilism की बात जो है होती थी और चलती आ रही है। बट बेसिकली अगर फिलोसोफर्स में अगर हम देखा जाए, वेस्टर्न फिलोसोफर्स स्पेशली, कि वेस्टर्न फिलोसोफर्स में कब nihilism जो टर्म है वो कॉइन की गई या कब इसके बारे में बात करना शुरू किया गया, तो हम देख सकते हैं कि नाइनटीन्थ सेंचुरी में एक रशियन फिलोसोफर थे जिनका नाम था आइवान तुर्जनेव। उन्होंने अपनी एक बुक जिसका नाम है फादर्स एंड सन्स, वहाँ पे सबसे पहले nihilism को जो है कोट किया था या nihilism को बताना उन्होंने शुरू किया था, वहाँ से एक स्टार्टिंग हुई थी। उसके बाद जर्मन फिलोसोफर फ्रेडरिक नीचा ने अपनी किताब विल टू पावर में nihilism को डिफाइन किया था और बेसिकली उन्होंने कहा था कि जब किसी भी तरीके के मीनिंग या वैल्यू सिस्टम या किसी भी तरीके का कोई पर्पस से हमारा भरोसा उठ जाता है या हम हर चीज़ को डिनाई कर देते हैं या हम क्वेश्चनिंग करने लगते हैं, उसको हम nihilism कहते हैं कि किसी भी चीज़ में बेसिकली कोई मतलब नहीं है, आ, कोई मीनिंग नहीं है। तो वहाँ से जो है nihilism जो है पॉपुलर होना शुरू हुआ था। अब nihilism को भी जब हम समझने की कोशिश करेंगे तो nihilism के अलग अलग टाइप्स हैं, ठीक है। चार बेसिकली बड़े अलग टाइप्स हैं nihilism के। पहला जो टाइप है वो है मॉरल nihilism, जिसको कि हम एथिकल nihilism भी कहते हैं। इस नाहिल इस तरीके के nihilism के अंदर एक इंसान ये मान करके चलता है कि सोसाइटी के अंदर जितने भी मॉरल कंस्ट्रक्ट्स हैं, मॉरलिटी है, आ, सच और झूठ है या अच्छा या बुरा है, ये अपने आप में मीनिंगलेस है। वहाँ से जो है मॉरल्स के साथ में अगर आपको मॉरल से अगर मीनिंग लेना है तो वहाँ से आपको डिनाई कर दिया जाता है कि भाई मोरालिटी में मॉरल स्ट्रक्चर हमारे माइंड के बाहर एग्जिस्ट नहीं करता, तो इसके पीछे कोई मतलब नहीं है, कोई मीनिंग नहीं है, ये सिर्फ हमारा एक मेंटल कॉन्स्ट्रक्ट है जो कि सोसाइटी में हमने एक ऑर्डर स्टैब्लिश करने के लिए हमने लाया हुआ है और इसके इसके एसेंस में कोई मीनिंग नहीं है बेसिकली। तो ये है मॉरल nihilism. अब अगर मॉरल nihilism की हम बात करेंगे तो एक मूवी है बैटमैन द डार्क नाइट। तो अगर आपने द डार्क नाइट देखी हो, उसमें जोकर का कैरेक्टर है बेसिकली। अब जोकर का कैरेक्टर जो है वो किसी भी तरीके की मोरालिटी को डिनाई करता है, हर तरीके के अच्छे बुरे या जो भी सोसाइटी में एक स्ट्रक्चर बना हुआ होता है उसको डिनाई करता है। तो जोकर अपने आप में एक बहुत बड़ा आर्केटाइप है मॉरल nihilism का, ठीक है। अगर आपने मूवी ध्यान से देखी हो, उसमें माइकल केन का जो कैरेक्टर है एल्फ्रेड का, वो ब्रूस वेन को बोलता है कि जोकर के बारे में जब वो बताता है तो वो बोलता है कि there are some people in the world who just want to see the world burn, जो चाहते हैं कि दुनिया सिर्फ हम जलते हुए देखें।
तो इस तरीके से वो जोकर को डिफाइन करने की कोशिश करता है कि जोकर इस तरीके का इंसान था, वो एक मॉरल निहाइलिस्ट था, उसके लिए मीनिंग नहीं था, कुछ नहीं था, तो वो सिर्फ केओस फैलाना चाहता था और कुछ भी नहीं। तो ये जो है एग्जाम्पल है मॉरल nihilism का, ठीक है। अब अगर हम दूसरे तरीके के nihilism पे बढ़ें आगे, तो दूसरा जो टाइप है उसे हम कहते हैं एपिस्टेमोलॉजिकल nihilism. इसके अंदर एक इंसान किसी भी तरीके के ट्रुथ को, किसी भी तरीके की नॉलेज को डिनाई कर देता है कि भाई कोई भी नॉलेज जो है किसी काम की नहीं है, उसके पीछे भी कोई मीनिंग नहीं है, क्योंकि बेसिकली हम किसी भी चीज़ को प्रूव कर ही नहीं सकते कि वो सच है या झूठ है, ठीक है। अब बेसिकली अगर इसका हम एग्जाम्पल देने की कोशिश करूँ तो वो ये है कि बहुत लोग जैसे ये कहते हैं कि मरने के बाद में हम अलग डायमेंशन में चले जाते हैं या कहीं जाते हैं, यहाँ जाते हैं, वहाँ जाते हैं, हर किसी का अपना अपना एक बिलीफ सिस्टम है। बट अगर आप एक एपिस्टेमोलॉजिकल निहाइलिस्ट से पूछोगे तो वो वो कहेगा कि इस चीज़ को जानने का या इस ट्रुथ को जानने का कोई तरीका है ही नहीं। या तो वो ये कहेगा कि इसको जानने का कोई तरीका है ही नहीं, या वो ये कहेगा कि ये क्वेश्चन ही अपने आप में टोटली बेसलेस है, इसका कोई बेस नहीं है क्वेश्चन का। तो वो एक एपिस्टेमोलॉजिकल जो निहाइलिस्ट है वो ट्रुथ को, वो नॉलेज को बिल्कुल मीनिंगलेस मानेगा और वहां से भी मीनिंग लेने को बिल्कुल डिनाई कर देगा। अब तीसरे तरीके का जो nihilism है वो है कॉस्मिक nihilism. अब कॉस्मिक nihilism में गॉड के एग्जिस्टेंस को या किसी भी डिवाइन एग्जिस्टेंस को डिनाई कर दिया जाता है कि कुछ नहीं है, ठीक है, कोई गॉड नहीं है, कोई डिवाइन एग्जिस्टेंस नहीं है। और बेसिकली नेचर को भी डिनाई कर दिया जाता है कि नेचर के अंदर कोई इंटेलिजेंस मौजूद नहीं है जो कि हमारी सफरिंग को या हमारी प्रॉब्लम्स को समझ सके या हमारी प्रॉब्लम्स को समझने की कोशिश कर सके, ऐसा कुछ नहीं है। तो नेचर को भी डिनाई कर दिया जाता है कि नेचर में, एग्जिस्टेंस में किसी भी तरीके का कोई जो है इंटेलिजेंस मौजूद नहीं है और कोई हमारी प्रॉब्लम को नहीं समझ सकता। बेसिकली इंसान जो है वो एक वास्ट रियलिटी के अंदर एक जो है पर्पसलेस क्रिएचर है जिसका कोई एग्जिस्टेंस की कोई वैल्यू नहीं है और हमको सिर्फ यहाँ पे डाल दिया गया है सफ़र करने के लिए। ये कॉस्मिक nihilism कहता है। तीनों जो बेसिकली चीज़ें हैं, ये तीनों जो स्ट्रक्चर है nihilism के, ये अलग अलग जगहों से, तीन अलग अलग जगहों से आपके लिए लाइफ में मीनिंग को डिराइव करने का तरीका छीन लेते हैं, ये डिनाई कर देते हैं कि आप इन जगहों से नहीं ले सकते। एक मॉरल नाइलिस्ट किसी भी तरीके के मॉरल या किसी भी तरीके के आ, मैं कहूँगा मॉरल कंस्ट्रक्ट से, जस्टिस से या सच्चाई से आपको डिनाई कर देगा, आप वहाँ से मीनिंग नहीं ले सकते। एक एपिस्टेमोलॉजिकल जो नाइलिस्ट होगा वो नॉलेज से या सर्टेनिटी से या किसी भी तरीके की नॉलेज सीकिंग से आपका जो है मीनिंग को डिनाई कर देगा कि यहाँ से भी नहीं लिया जा सकता। एक कॉस्मिक जो एग्जिस्ट कॉस्मिक नाइलिस्ट है वो गॉड या किसी भी डिवाइन पावर या नेचर से वो वहाँ से आपको मना कर देगा, वहाँ से जो है डिनाई कर देता है। तो जब इन तीनों चीज़ों में घूम करके इंसान जब होकर के जाता है तो बेसिकली एट लास्ट वो चौथे टाइप के एग्जिस्टेंशियल nihilism में गिरता है, इस गड्ढे में जाकर के गिरता है जो कि एग्जिस्टेंशियल nihilism है, जिस जो कि बहुत कॉमन एक प्रकार है, कॉमन टाइप है nihilism का, जिसको कि एक जनरल टर्म्स में हम इसी के बारे में हमेशा बात कर रहे होते हैं एग्जिस्टेंशियल nihilism के अंदर। अब एग्जिस्टेंशियल nihilism के अंदर क्या होता है कि बेसिकली सिर्फ ये कह दिया जाता है there is no meaning to life, life का कोई मीनिंग है ही नहीं है, लाइफ मीनिंगलेस है, ठीक है। हम सिर्फ यहाँ पे सफरिंग के लिए हैं और हम सिर्फ यहाँ सफ़र करने के लिए, कोई मीनिंग कोई कुछ नहीं है, एग्जिस्टेंस का कोई मीनिंग नहीं है, सब कुछ मीनिंगलेस है। ये एग्जिस्टेंशियल nihilism जो है कहती है। अब एग्जिस्टेंशियलिस्ट, एक बहुत फेमस एग्जिस्टेंशियलिस्ट हैं जिनका नाम जीन पॉल सार्ट्रे था, उन्होंने अपनी किताब एग्जिस्टेंशियलिज्म इज अ ह्यूमनिज्म में ये कहा है कि इस चीज़ का क्या मतलब है जब हम कहते हैं कि एग्जिस्टेंस जो है प्रिसीड करता है एसेंस को। इसका बेसिकली मतलब ये है कि एक इंसान जब हम अपनी ज़िंदगी में जीते हैं या अपनी ज़िंदगी को जी रहे होते हैं तो एक इंसान पहले तो जो है लाइफ के साथ में अपना एंगेजमेंट करता है, ठीक है, क्योंकि बेसिकली स्टार्टिंग में उसे नहीं पता होता अपने बारे में, वो जाता है लाइफ के साथ में एंगेज करता है, लाइफ के साथ में उसका एक एंगेजमेंट होता है, वो अपने आप को एनकाउंटर करता है और फाइनली वो बाहर जा करके दुनिया को ये बता पाता है कि मैं ये हूँ, मैं ये हूँ, this is who I am. But एक एग्जिस्टेंशियलिज्म क्या कहता है, एक एग्जिस्टेंशियलिस्ट क्या कहेगा कि स्टार्टिंग में हमको, हम खुद अपने आप को नहीं बता सकते कि हम हैं कौन, क्योंकि basically we were nothing, starting में हम कुछ नहीं होते और आगे जा करके भी हम कुछ नहीं होने वाले। तो बेसिकली एक एग्जिस्टेंशियलिस्ट के पास में ये ऑप्शन बचता है कि वो जाए लाइफ को जिस तरीके का भी मीनिंग देना चाहे वो उस तरीके का मीनिंग अपनी लाइफ को दे दे और अल्टीमेटली वो वही बन जाएगा, ठीक है। तो it's we who give meaning to our lives और हम अपने आप को डायरेक्शन देते हैं, जो भी हम बनना चाहें हम वो बन सकते हैं अपने आप को एक डायरेक्शन दे करके। ये एक एग्जिस्टेंशियलिज्म का जो एक एक थिंकर होगा या एग्जिस्टेंशियलिस्ट जो होगा वो ये कहेगा। तो इस चीज़ से हम बेसिकली ये समझ सकते हैं कि इंसान के लिए मीनिंग ढूंढना अपने आप में बहुत एक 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 चैलेंजिंग टास्क है। और ये कहा जाता है कि इंसान को बहुत जल्दी ये समझ जाना चाहिए कि रियलिटी की एब्सर्डिटी को या रियलिटी की वियर्डनेस को उसे समझ जाना चाहिए, जो कि एल्बर्ट कामू ने अपने एल्बर्ट कामू एक बहुत बड़े जो है थिंकर थे, फिलोसफर थे, जिन्होंने कि एब्सर्डिज्म के बारे में कोट किया था, एब्सर्डिज्म के बारे में बात की थी। उन्होंने एक बुक लिखी थी जिसका नाम है मिथ ऑफ सिसिफस, जिसके अंदर सिसिफस को एक तरीके से एक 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 रिजेम्बलेंस दिया, बताया गया है सिसिफस की लाइफ का, अल्टीमेट लाइफ को रिजेंबल करने के लिए, जिसमें कि वो एक एक अपहिल है, एक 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 पहाड़ी है ढलान वाली, उसमें वो उसको टास्क दिया गया है कि वो एक बड़े से पत्थर को रोल करता हुआ ऊपर लेकर के जाए और बस वो ऊपर ले जाना है उसको। और जैसे ही वो ऊपर ले आने की कोशिश करता है, वो रोल करता हुआ पत्थर वापस नीचे आ जाता है। फिर वो नीचे जाएगा, फिर वो रोल करता हुआ उसे ऊपर लेकर के जाएगा, फिर से वो पत्थर नीचे आ जाएगा। तो बेसिकली ये एक ऐसी प्रोसेस है जो कि आपको लगातार करनी है, ठीक है। यही है जिसको एल्बर्ट कामू ने एब्सर्डिज्म कहा था अपनी अपनी फिलोसफीज के अंदर, कि ये रियलिटी की एब्सर्डिटी को दिखाता है कि आप ढूंढ नहीं सकते कि लाइफ में क्या मीनिंग है या क्या है, कुछ नहीं है, ठीक है। आपको सिर्फ एक निरंतर प्रयास करते जाना है, करते जाना है और करते जाना है, जब तक आप जिंदा हो आपको काम करते जाना है। जैसे कि उस सिसिफस को वो पत्थर जो है, वो बड़ा सा पत्थर ऊपर रोल करते हुए लेकर के जाना है, वो बार बार गिरता रहेगा, बार बार उसको एक कॉन्टिन्यूस ये काम करते जाना है। बट एट द एंड उन्होंने कहा था कि we must imagine Sisyphus to be happy, कि अल्टीमेटली हम इमेजिन करेंगे सिसिफस को कि वो खुश होगा ये करते हुए। तो बेसिकली हमें अपने कामों को करते जाना है और बस वही हमारी जो है एग्जिस्टेंस को एक मीनिंग देगा, या वही हमारी एग्जिस्टेंस को जो है डिफाइन करता है कि बस एक कॉन्टीन्यूस काम आप करते रहो और इस तरीके से आप खुद को इमेजिन कर सकते हो कि शायद आप एट लास्ट खुश होगे या हो जाओगे, I don't know. तो एब्सर्डिज्म भी एक तरीके से nihilism को ही दर्शाता है। तो बेसिकली ये सारे प्रकार थे nihilism के, ठीक है। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि अगर कोई nihilism में चला गया है या कोई ये बिलीव करता है कि लाइफ में कोई पर्पस नहीं है, लाइफ का कोई मीनिंग नहीं है, ठीक है। अभी हमने स्टार्टिंग में जोकर का एग्जाम्पल दिया था, हमने जोकर के एग्जाम्पल से इस चीज़ को समझने की कोशिश की थी कि किस तरीके से जोकर एक मॉरल नाइलिस्ट था जो कि सोसाइटी के अपने बनाए हुए स्ट्रक्चर को बिल्कुल डिनाई करता है या उसको बिल्कुल जो है नकार देता है, नेग्लेक्ट कर देता है और किसी भी तरीके की मोरालिटी में बिलीव करने में वो नहीं मानता, इसलिए वो सारे स्ट्रक्चर्स को गिरा देना चाहता है। ये जोकर का कैरेक्टर था। एक और मूवी जो है बहुत बढ़िया मूवी है, मैं ज़रूर सजेस्ट करूंगा कि आप उसको ज़रूर देखें, उसका नाम है फाइट क्लब। फाइट क्लब जो है ब्रैड पिट की मूवी है, ब्रैड उसमें ब्रैड पिट का जो कैरेक्टर होता है बेसिकली, जिसका नाम शायद चक होता है, नहीं चक नहीं होता, टाइलर होता है, टाइलर डर्टन नाम होता है ब्रैड पिट के कैरेक्टर का। वो एक बहुत बढ़िया एक लाइन बोलता है दूसरे कैरेक्टर को, और वो कहता है कि it's only when we have lost everything in life that we are fully ready to do anything in our life. जब हम सब कुछ अपनी लाइफ में खो देते हैं, बेसिकली सही मायनों में हम तब तैयार होते हैं अपनी लाइफ में कुछ भी कर, करने के लिए। उससे पहले तक तो हम सिर्फ अथॉरिटी को मान करके, किसी भी तरीके की अथॉरिटी को मान करके जी रहे होते हैं या कोई भी बिलीफ सिस्टम पकड़ करके जी रहे होते हैं और अपने आप को एक तरीके से हम आ, किसी ना किसी तरीके के झूठ में रखने की कोशिश करते हैं, किसी ना किसी तरीके का कोई चूरन या कोई आ, कोई कोई लॉलीपॉप देने की कोशिश करते हैं और उस चीज़ से हम अपनी लाइफ को एक ज़बरदस्ती का मीनिंग देने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो जब हम सब कुछ खो देते हैं तब हम फ्री हैं बेसिकली कुछ भी लाइफ में करने के लिए। अल्टीमेटली तब हम फ्री होते हैं जब हम सब कुछ खो देते हैं। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि nihilism के एक एंड पे जब आप पहुंच जाते हो, एक एक्सट्रीम एंड पे पहुंच जाते हो, वहां से ये आपके ऊपर है कि अब बेसिकली आपको ये समझ तो आ गया है, आपको ये रियलाइज तो हो गया है कि लाइफ का कोई पर्पस नहीं है, लाइफ का कोई एम नहीं है, कोई मीनिंग नहीं है एग्जिस्टेंस में। तो अब इंसान करे क्या? अब उसके पास में दो चॉइसेस हैं, या तो वो जोकर बन जाए, या तो वो जोकर बन जाए कंप्लीटली और केओस फैलाना शुरू कर दे, एक तरीके की अराजकता फैला दे समाज में और हर तरीके के स्ट्रक्चर को डिनाई कर दे और बस जलाना शुरू कर दे सब कुछ। या वो एक और काम कर सकता है जो कि मुझे पर्सनली लगता है कि वो भी एक तरीका हो सकता है nihilism की एक्सट्रीम में पहुंचने के बाद हम अपनी लाइफ को एक मीनिंग दे सकते हैं, क्योंकि वहां पे हमें समझ आ गया कि ठीक है, nihilism से हमें समझ आ गया कि लाइफ का कोई अल्टीमेट, कोई ऑब्जेक्टिव मीनिंग नहीं है। तो now it is up to us कि हम एक सब्जेक्टिव मीनिंग अपनी लाइफ को दे सकें किसी भी तरीके से। अब वो पोइट्री के थ्रू है, कोई बहुत बड़ा बड़े लेवल का काम हम कर सकें उसके थ्रू है, प्यार के थ्रू है, किसी भी तरीके के थ्रू हम अपनी लाइफ को एक मीनिंग दे सकें। ठीक है, सेम बात विक्टर फ्रैंकल ने अपनी किताब मैन सर्च फॉर मीनिंग में की थी, जो कि उन्होंने लिखी थी जब वो कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स में थे, ऑस्ट्रिच में, हिटलर के कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स में थे। तो उन्होंने भी अपनी जो है बुक के अंदर ये बात कही थी। उन्होंने नीचे को कोट किया था कि there is no inherent meaning in life, कोई मीनिंग नहीं है, but it is up to us to give some meaning to our life. ठीक है, हम अपनी लाइफ को मीनिंग दे सके, अब वो हम चाहे सफरिंग के थ्रू अपनी लाइफ को एक मीनिंग दे सकें। अगर हम सफ़र कर रहे हैं, अगर हम किसी प्रॉब्लम में हैं, तो उस प्रॉब्लम में रह करके हम अपनी लाइफ को एक मीनिंग दे सकें कि शायद इस सफरिंग का कोई मीनिंग हो सकता है, और अल्टीमेटली इसको झेलते हुए जब हम एंड तक पहुंचेंगे तो शायद हम अपनी कहानी दूसरों को बता सकें, या कोई भी हो, किसी भी तरीके से हम अपनी लाइफ को एक मीनिंग दे सकते हैं, या प्यार के थ्रू, या और भी उन्होंने एक और चीज़ कही थी, वो मुझे एग्जैक्टली अभी याद नहीं है, but man search of man search for meaning में भी विक्टर फ्रैंकल ने सेम बात कही थी कि लाइफ का ऑब्जेक्टिव कोई मीनिंग नहीं है, अल्टीमेट कोई मीनिंग नहीं है। ठीक है, ये हमारे ऊपर है कि हम किस तरीके से अपनी लाइफ को मीनिंग देते हैं और कौन सी उन चीज़ों से अपनी लाइफ को भरने की कोशिश करते हैं, ठीक है। बेसिकली मैं इस चीज़ को ऐसे देखता हूँ कि अगर आप nihilism के थ्रू जाते हो और nihilism को समझने की कोशिश करते हो या उस उस nihilism के गड्ढे में गिरते हो, तो उसका एक एक्सट्रीम एंड है कि आप बिल्कुल इस लेवल पे पहुंच जाओगे कि भाई सही में there is no meaning meaning in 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 our existence and in life, in nature, in everything, कोई मीनिंग नहीं है। बट बट अब आपके सामने एक और पॉसिबिलिटी जो है निकल करके आ जाती है कि अब आपके सामने एक प्लेन वाइट कैनवस है। अगर आप इस एग्जाम्पल से समझ सको तो, कि अब आपके सामने एक प्लेन वाइट कैनवस है जिसमें कि आप चाहो तो उसको ब्लैंक छोड़ सकते हो, ऐसे ही चाहो तो उसमें अपने तरीके से कुछ भी ड्रॉ कर सकते हो, कुछ भी पेंट कर सकते हो, और उस पेंटिंग के थ्रू आप कुछ भी उसमें रंग भर सकते हो और किसी भी तरीके का मीनिंग आप अपने आप को दे सकते हो। बेसिकली आपके सामने एक ब्लैंक वाइट कैनवस है और वही nihilism के एक एंड में हमें समझ आता है कि भाई लाइफ मीनिंगलेस है तो है, चलो ठीक है, हमने रियलिटी को एक्सेप्ट कर लिया सबसे पहली बात तो। उसके बाद में क्या, उसके बाद में ये कि उसके बाद में हमारे ऊपर है कि हम अपनी लाइफ को किस तरीके से डिफाइन कर सकें या किस तरीके से हम अपनी लाइफ को एक मीनिंग दे सकें कि हम निरंतर लाइफ को अपनी जी पाएँ एक मीनिंग के साथ में, ठीक है। सेम अगर इसी टॉपिक पे अगर बात करनी हो तो एक आ, और मेरे को नाम याद आ रहा है डोनाल्ड क्रॉसबाई का, जिन्होंने एक बात कही थी कि लाइफ में कुछ भी समझने लायक नहीं है, लाइफ में कुछ भी समझने लायक नहीं है, कि कोई भी ट्रुथ नहीं है जिसको कि हम पकड़ सकें। तो और वो लोग जो कि ये कहते हैं कि हमें लाइफ का मीनिंग समझ आ गया है, या तो वो लोग झूठ बोल रहे हैं, ठीक है, या वो गुमराह हैं किसी न किसी तरीके से, या वो गलत रास्ते पे हैं, गुमराह हैं, या वो झूठ बोल रहे हैं, क्योंकि कोई मीनिंग या कोई ऐसा कोई जस्टिफाई करने लायक कोई चीज़ है नहीं लाइफ में कि हम कुछ कह सकें बहुत ट्रूथफुलनेस के साथ में या बहुत एक तरीके से सर्टेनिटी सर्टेनिटी के साथ में हम कह सकें, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो मेरा इसमें ये टेक है और मैं इस चीज़ को इस तरीके से मानता हूँ कि ठीक है यार, लाइफ में अगर कोई मतलब नहीं है या अगर आपको ये समझ आ भी गया है तो now it is up to you, आप किसी भी तरीके का मीनिंग दे सकते हो। और ये nihilism के थ्रू ही जा कर के आएगा कि हम इस चीज़ को समझ सकें कि भाई लाइफ में मीनिंग अगर नहीं भी है, हम तो दे सकते हैं ना, हम तो कुछ ऐसा कर सकते हैं जिससे कि हम अपनी एग्जिस्टेंस को एक तरीके से जस्टिफाई कर सकें अपने आप को, ठीक है। और जैसे जैसे हम किसी भी एक काम में हम किसी भी एक काम को जब हम करते रहेंगे करते रहेंगे अपनी खुशी के लिए, अपने आप को एक सब्जेक्टिव मीनिंग देने के लिए, तो ऐसा हो सकता है कि अल्टीमेटली हमारी लाइफ का एक पर्पस खुद निकल करके आ जाए। क्योंकि कई बारी लाइफ में ऐसा होता है कि हमें नहीं पता चलता या नहीं होता कोई मीनिंग, नहीं होता कोई पर्पस, तो हमारे ऊपर बात आती है कि हम अब लाइफ को किस तरीके से मीनिंग दे सकें, किस तरीके से एक डायरेक्शन दे सकें कि हम लाइफ में आगे बढ़ सकें। तो ये मैं समझता हूँ, ये मेरा टेक है nihilism को लेकर के, ठीक है। मैं किसी से बात कर रहा था एक बारी, And I was discussing about nihilism, और बहुत अच्छी बात सामने वाले इंसान ने कही थी कि एक nihilism का भी एक ऑप्टिमिस्टिक एक व्यू पॉइंट हो सकता है कि जैसा मैंने स्टार्टिंग में बोला या जैसा मैंने अभी बोला कि अगर मीनिंग नहीं है तो भी आप एटलीस्ट फ्री तो हो, at least now you are free. आप उस जेल से, आप उस कॉन्स्ट्रक्ट से, उस सोसाइटल कॉन्स्ट्रक्ट से, उस जेल से, उस कैद से फ्री हो। Now you are free, अब आप फ्री हो कोई भी लाइफ को मीनिंग देने के लिए। ठीक है, आपको दुनिया को जलाना है तो आप जला दो, वो भी आप कर सकते हो जैसे जोकर ने किया था, बट फिर उसके कॉन्सिक्वेंसेज आपको झेलने पड़ेंगे। ठीक है, एक सोसाइटी के अंदर एक ऑर्डर मेंटेन करना ज़रूरी है। ठीक है, और अगर वो नहीं करना तो एक और एंड जो है वो जैसा मैंने बोला कि आप खुद अपने आप को एक मीनिंग दो, किसी काम को चुनो, उस काम को कंटिन्यूसली करते रहो जिसमें भी आपको मज़ा आ रहा है, जिसमें भी आपको लगता है कि हाँ आपकी लाइफ को एक पर्पस मिल रहा है, एक डायरेक्शन मिल रहा है, और आप बस उस काम में अपने आप को एक तरीके से झोंक दो पूरे तरीके से, तब जाकर के शायद एक वो मिलेगा। और मुझे लगता है कि ये नाहिलिस्ट व्यू पॉइंट से लाइफ को जीने का जो तरीका है ना, वो मेरे अकॉर्डिंग बेस्ट तरीका है, क्योंकि यहाँ पे यहाँ पे फेथ की गुंजाइश नहीं है, यहाँ पे फेथ की गुंजाइश नहीं है, यहाँ पे यहाँ पे रिलीजन की गुंजाइश नहीं है, यहाँ पे कोई ऐसी एब्स्ट्रैक्ट या कोई हाइपोथेटिकल किसी चीज़ को पकड़ने की गुंजाइश नहीं बची कि आपने किसी भी चीज़ को पकड़ लिया, किसी भी चीज़ को मान लिया जिसके बारे में आप कुछ भी नहीं जानते, और अब आप जो है उस चीज़ को पकड़ करके बैठे हो और उस चीज़ के थ्रू अपनी लाइफ को जीने पे लगे हो, उसी उसी चीज़ को के ऊपर अपनी लाइफ को बेस करके आप अपनी ज़िंदगी जीने पे लगे हो। ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि अब बात आपके ऊपर आ गई है। Now it is up to you, ठीक है, it is up to you कि आप क्या मीनिंग देते हो, आप किस तरीके से अपनी लाइफ को डायरेक्शन देते हो और कुछ ना कुछ अपनी लाइफ में करते रहते हो। ठीक है, वो आपके ऊपर है। तो ये है nihilism, ठीक है। और मेरे से अगर पूछा जाएगा, मुझसे अगर पूछा जाए, मुझे अगर बताना हो तो मैं मैं खुद भी एक नाहिलिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू का इंसान हो गया हूँ धीरे धीरे लाइफ में, क्योंकि जिस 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 तरीके से मेरे भी बिलीफ सिस्टम्स कुछ टूटे बहुत चीज़ों को लेकर के, क्योंकि मैंने भी कुछ कुछ चीज़ें पकड़ी हुई थी लाइफ में, और धीरे धीरे करके जब वो टूटी या धीरे धीरे करके जब वो बिखर गई तो मुझे रियलाइज़ हुआ कि यार अब तो सफरिंग हो रही है। मैं जिस चीज़ में अपना अपना एक विश्वास जो है लगा करके बैठा हुआ था या किसी चीज़ को मान करके बैठा हुआ था, वो चीज़ तो छिन गई मुझसे। अब मैं क्या करूँ, अब मैं क्या पागल हो जाऊँ, सब कुछ करना बंद कर दूँ, सब कुछ छोड़ दूँ, कोई मीनिंग नहीं समझ आ रहा, या मैं कहूँ कि मैं कोई भी काम कर रहा हूँ तो एक सरफेस लेवल पे चीज़ें करने के लिए तो ठीक है हमें बहुत कुछ करना होता है, बट हमें कुछ तो ऐसा करना पड़ता है ना जिससे कि हमारी लाइफ को मीनिंग मिले, जो कि हम अपने लिए करें। तो अगर मुझे बाकी सरफेस लेवल की चीज़ों में खुशी नहीं मिल रही तो मैं क्या करूँ, मैं कुछ भी करना जो है सब कुछ करना बंद कर दूं, पहाड़ों में चला जाऊं, कुछ भी मतलब ना करूं, ऐसा तो नहीं है। तो मेरे को कुछ ना कुछ तो ऐसा ढूंढना पड़ेगा ना अपने लिए जो कि मैं अपनी खुशी से अपने लिए कर सकूं और ये कह सकूं कि हाँ ये मेरी एक चीज़ है जो कि मेरी लाइफ को, मेरे एग्जिस्टेंस को एक सब्जेक्टिव मीनिंग देती है और इस चीज़ के थ्रू मैं अपनी लाइफ काट सकता हूँ हमेशा के लिए, कि इस इस एक पर्टिकुलर काम को करते हुए। ठीक है, मेरे केस में अगर मैं कहूँ तो वो पोइट्री हो सकती है। अब पोइट्री से मुझे एक और चीज़ याद आई वैसे, एक और मूवी है डेड पोइट सोसाइटी, उसको भी अगर आप देखोगे तो you will love love that movie. वो मूवी भी बहुत अच्छी है। ठीक है, रॉबिन विलियम्स उसमें मेन लीड कैरेक्टर में है, जिन्होंने किसी पोइट का रोल प्ले किया है। तो उसमें वो भी एक बहुत बेहतरीन चीज़ बोलते हैं अपने स्टूडेंट्स को क्लासरूम में जब वो कुछ सिखा रहे होते हैं, एंड he says कि
Words and language. No matter what anybody tells you, words and ideas can change the world. Now, see that look in Mr. Pitt's eye, like 19th century literature has nothing to do with going to business school or medical school, right? Maybe. Mr. Hopkins, you may agree with him, thinking, yes, we should simply study our Mr. Pritchard and learn our rhyme and meter and go quietly about the business of achieving other ambitions. I have a little secret for you. Huddle up. Huddle up! We don't read and write poetry because it's cute. We read and write poetry because we are members of the human race, and the human race is filled with passion. And medicine, law, business, engineering, these are noble pursuits and necessary to sustain life. But poetry, beauty, romance, love, these are what we stay alive for. To quote from Whitman, O me, O life, of the questions of these recurring, of the endless trains of the faithless, of cities filled with the foolish, what good amid these, O me, O life? Answer, that you are here, that life exists and identity, that the powerful play goes on and you may contribute a verse. That the powerful play goes on and you may contribute a verse. What will your verse be?
We live for poetry. हम जो जीते हैं हम पोइट्री के लिए जीते हैं। पोइट्री अपने आप में सिर्फ वहाँ पे पोइट्री को नहीं रिजेंबल कर रहा कि वो सिर्फ पोइट्री की बात नहीं है, वहाँ पे एक्चुअल जो बात कहने की कोशिश करी थी उस कैरेक्टर ने वो ये है कि बाकी सारी चीज़ें जो हम करते हैं वो हम अपनी लाइफ को सस्टेन करने के लिए करते हैं, बट कुछ ना कुछ तो हमें ऐसा चाहिए ना, कुछ ना कुछ तो ऐसा चाहिए जिसको कि हम अपने लिए कर सकें, जिसको कि हम अपनी खुशी के लिए कर सकें। वहाँ पे वो एक पॉइंट जो था वो बेशक पोइट्री के बारे में कहा गया था हो, कहा गया हो, बट एक्चुअली में उसका सिर्फ पोइट्री से लेना देना नहीं है। वो काम कुछ भी हो सकता है, वो पोइट्री हो सकता है, वो म्यूजिक हो सकता है, वो पेंटिंग हो सकता है, वो कुछ भी हो सकता है। कोई भी ऐसा काम जो कि सिर्फ आप एक गिव एंड टेक के लिए नहीं कर रहे हो, जो कि सिर्फ आप एक पैसे के लिए या इकोनॉमिक वैल्यू के लिए नहीं कर रहे हो या फाइनेंस के लिए नहीं कर रहे हो, वो आप कर रहे हो अपनी खुशी के लिए, वो आप अपनी खुशी के लिए कर रहे हो। वो भी एक तरीका है अपनी लाइफ को एक मीनिंग देने का, ठीक है, कि बाकी सारी चीज़ें भी करना ज़रूरी है, but poetry is something that we live for. हम पोइट्री के लिए जीते हैं। अब यहाँ पे हमें सिंबलिज्म को समझना बहुत ज़रूरी है कि वो सिंबल जो है किस तरफ किया जा रहा है, किस तरफ इशारा किया जा रहा है जब पोइट्री का नाम लिया जा रहा है, वो बाकी सारी चीज़ों को कहा जा रहा है। जो भी चीज़ आपकी लाइफ को मीनिंग देती है वो आप करो, और वो आप अपने लिए करते हो, वो आप अपनी खुशी के लिए करते हो, वो आप आ, किसी भी जो है ना एक ट्रांजैक्शन के लिए नहीं करते कि ये करके मुझे कुछ मिल जाएगा। लेट्स से अगर एक कोई पोइट है जिसको पोइट्री करना बहुत अच्छा लगता है, पोइट्री लिखना, पोइट्री पढ़ना, सुनना बहुत अच्छा लगता है, तो हो सकता है कि शायद उसकी लाइफ टाइम में वो पोइट्री करते हुए वो पैसे भी ना कमा पाए उस चीज़ के, या उस चीज़ को उसको पैसे ना मिले, बट फिर भी वो उस चीज़ को कर रहा है। क्यों कर रहा है, उसके पीछे रीज़न क्या है? क्योंकि वो उसकी एग्जिस्टेंस को एक मीनिंग देता है, वो उसकी लाइफ को एक मीनिंग देता है, तो वो उसको करे जा रहा है, ठीक है। बहुत लोग हैं जो इनका काम कुछ और होता है, बट बेसिकली वो अलग-अलग हॉबीज़ को चुन लेते हैं, वो अलग-अलग हॉबीज़ में चले जाते हैं। कोई पेंटिंग करना शुरू कर देता है, या कोई सिंगिंग शुरू कर देता है, कोई म्यूज़िक में घुस जाता है, अलग-अलग चीज़ें हर कोई कर देता है, करना शुरू कर देता है। वाई, क्यों करता है इंसान? सिर्फ इसलिए कि अपने आप को कुछ ना कुछ वो अपने लिए कर सके, अपनी खुशी के लिए, अपने लिए, जिससे कि उसको, उसकी एग्जिस्टेंस को एक मीनिंग मिल सके, उसको एक मीनिंग मिल सके और उसको एक वैल्यू अपनी लाइफ में पता चल सके कि हाँ भाई मैं कुछ मीनिंगफुल कर रहा हूँ अपनी लाइफ में, मैं कुछ मीनिंगफुल क्रिएट कर रहा हूँ अपनी लाइफ में। मेरी लाइफ ऐसे ही डायरेक्शनलेस, पर्पसलेस या एमलेस नहीं जा रही है। मेरी लाइफ का मीनिंग है जो कि मुझे मिल रहा है। शायद और लोगों को वो बेसिकली समझ आए या ना आए, बट उस इंसान को वो चीज़ समझ आ रही है ना, तो वो अपने आप में बहुत है, वो बहुत है अपने आप में, ठीक है। तो ये होता है जब हम कोई एक ऐसा काम करते हैं जो कि हमें बहुत अच्छा लगता है करने के लिए। तब हम कहीं ना कहीं उस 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 लाइफ के उस वॉइड को या लाइफ की उस एब्सर्डिटी को हम फिल करने की कोशिश कर सकते हैं या उसको भर सकते हैं किसी भी ऐसे काम से, ठीक है। अब अगर हम मॉडर्न स्ट्रक्चर और सॉरी हम मॉडर्न स्ट्रक्चर को देखें, मॉडर्न सोसाइटी को, आज की कंटेम्प्रेरी सोसाइटी को अगर देखें, तो अब मैंने एक कोट पढ़ा था कहीं ना कहीं, ये वीडियो बनाने का जो एक मेन ऑब्जेक्टिव है, एक जो मेन रीज़न है वो यही था। मैंने एक कोट पढ़ा था कहीं पे, मैंने शेयर किया था अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पे, उसमें एक बात कही गई थी कि आज की कंटेम्प्रेरी सोसाइटी के लिए ना, कंटेम्प्रेरी सोसाइटी के साथ में problem survival of the fittest की नहीं है जैसे पहले होता था, जब रिसोर्सेज कम थे, रिसोर्सेज नहीं थे या बहुत ज़्यादा कुछ नहीं था हमारे पास करने के लिए, वहाँ पे सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट था, जो सबसे फिट होगा वो अपनी जान बचा पाएगा या वो अपने एग्जिस्टेंस को बचा पाएगा, वो मरने से बच पाएगा, ठीक है। आज की डेट में वो प्रॉब्लम नहीं है, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट नहीं है। आज की डेट में सबसे बड़ी प्रॉब्लम हमारी जनरेशन के लिए ये है कि हम किस तरीके से अपनी लाइफ को एक मीनिंग दे सकें, ठीक है, क्योंकि एक मीनिंगलेस एग्जिस्टेंस है। बहुत सारे लोग बहुत सारे काम या बहुत सारी जॉब्स या बहुत सारे अलग अलग फील्ड सिर्फ इसीलिए चुन लेते हैं कि कोई ना कोई और उस काम को कर रहा होता है, कोई हमारा पड़ोसी, कोई हमारा रिलेटिव या कोई हमारा दोस्त, और फिर वो हम भी उसी काम को करने लगते हैं। अब करते करते होता ये है कि एक टाइम के बाद में जब हम काम करते हैं, हम जॉब करते हैं, चाहे बेशक हमें उस काम में, उस जॉब में मज़ा आ रहा हो या ना आ रहा हो, वो फ़र्क नहीं पड़ता, बट हम करने लगते हैं क्योंकि हमारी बेसिक जो नीड है पैसे की वो पूरी हो रही है, ठीक है। हम इस दुनिया में अच्छे तरीके से ट्रांजैक्ट कर पाएंगे, गिव एंड टेक कर पाएंगे, वो तो हमें मिल रहा है और बहुत लोगों को वो मिल जाता है। प्रॉब्लम तब तक नहीं है जब तक कि आप सिर्फ पैसे के लिए सोच रहे हो या आप पैसा कमा रहे हो। प्रॉब्लम तब शुरू होती है जब आपने एक अमाउंट, एक एक्स अमाउंट सेव कर लिया, बना लिया, अब आपका सर्वाइवल जो है पूरे तरीके से इंश्योर्ड है, ठीक है, वो वेल टेकन केयर है उस चीज़ का और सब कुछ बढ़िया है। प्रॉब्लम तब शुरू होती है क्योंकि अब इंसान क्या करेगा, ऐसा इंसान जो कि अपने काम में अपनी खुशी को नहीं ढूंढ पा रहा या अपने काम से उसको वो मीनिंग नहीं डिराइव कर पा रहा अपने काम के थ्रू, तो ऐसा इंसान क्या करेगा? वो अगर कोई एक एक्स अमाउंट कमा भी लेगा या एक लाइफस्टाइल उसका एक एक्स तरीके का लाइफस्टाइल अगर उसने हासिल कर भी लिया, तो अब उसके पास में क्या और ऑप्शंस है करने के लिए? वो बेसिकली एक हेडोनिस्टिक लाइफस्टाइल की तरफ बढ़ जाएगा। हेडोनिस्टिक लाइफस्टाइल में ये है, हेडोनिस्ट जो टर्म है उसका मतलब ये होता है कि एक एक ऐसा आइडिया जिसमें कि एक इंसान ये सोचता है कि life is basically about pleasure seeking. आप सिर्फ प्लेजर सीक करते रहो और हर चीज़ में प्लेजर सीक करो और उसी के पीछे भागते रहो। तो life is basically for seeking pleasure, हर चीज़ में आप प्लेजर सीक करो और मज़े करते रहो। तो एक इंसान, आज के दौर का इंसान जिसकी एक लाइफस्टाइल वाली जो भूख है वो अगर पूरी हो भी गई ना, तो वो अल्टीमेटली वहाँ पे आकर के फंस जाता है कि अब उसके पास में कुछ करने को नहीं है, वो क्या करेगा, वो मज़े मारेगा।
ठीक है, वो नशे करेगा, वो हो सकता है कंज्यूमरिज्म के ट्रैप में फंस जाए, मटीरियलिज्म के ट्रैप में फंस जाए, जो कि ब्रांड्स और अलग अलग कंपनीज हमको ट्राई कर ही रही हैं हमेशा फंसाने का। तो हो सकता है वो कंज्यूमरिज्म में फंस जाए कि बस उसको खुशी मिल रही है, अब वो सिर्फ शॉपिंग करता रहता है बैठ करके, वो सिर्फ शॉपिंग करता रहता है, वो चीज़ें खरीदता रहता है, चीज़ें एक्वायर करता रहता है और उसे लगता है कि वो उस चीज़ से अपनी लाइफ को भरने की कोशिश कर लेगा। बट बहुत जल्दी इंसान शायद इस चीज़ को भी समझ जाता है कि भाई आप कितने भी गैजेट्स खरीद लो, कितने भी कपड़े खरीद लो, कुछ भी आप एक्वायर कर लो, आप लाइफ के उस अल्टीमेट वॉइड को नहीं भर सकते, नहीं भर सकते आप कुछ भी कर लो, क्योंकि लाइफ में हर चीज़ टेम्परेरी है, हर चीज़ लाइफ में टेम्परेरी है। आप किसी भी चीज़ में, किसी भी चीज़ के ऊपर आप अपनी खुशी को टिका करके देख लो, अल्टीमेटली कुछ ना कुछ कभी ना कभी वो टाइम आएगा जब उस चीज़ से आपकी खुशी टूट जाएगी या अलग हो जाएगी। तब जा कर के आपको लाइफ में जो है ना और लाइफ की चीज़ों का, अलग अलग चीज़ों का एक इम्परमानेंस समझ आएगा कि कितनी फ्रेजाइल है, कितनी टेम्प्रेरी है, ये लॉन्ग लास्टिंग कभी भी नहीं हो सकती। ठीक है, तो आजकल के दौर में अगर देखा जाएगा ना कंटेम्प्रेरी सोसाइटी में, तो सबसे बड़ा इशू यही है मीनिंग का। क्यों है? क्योंकि जैसा मैंने बोला, लाइफस्टाइल हासिल करने के बाद में भी आप क्या करोगे, क्या करोगे? आपको कहीं ना कहीं से वो खुशी, कहीं ना कहीं से वो मीनिंग डिराइव करना पड़ेगा। तो बेहतर है कि आप अपने काम के थ्रू या कोई ना कोई अपने आप को एक ऐसा एम दे करके किसी भी तरीके का, वहाँ से आप उस चीज़ को ड्राइव करो, बजाय कि एक हेडोनिस्टिक कल्चर में या एक हेडोनिस्टिक लाइफस्टाइल में घुस करके सिर्फ आप चीज़ों में खुशी ढूंढने की कोशिश कर रहे हो और अलग-अलग प्रोडक्ट्स में खुशी ढूंढने की कोशिश कर रहे हो, क्योंकि वो बहुत एम्प्टी हैप्पीनेस आपकी होने वाली है, वो लॉन्ग लास्टिंग कभी भी नहीं होने हो सकती, कभी भी नहीं हो सकती। ठीक है, और अल्टीमेटली आप सफ़र ही करोगे लाइफ टाइम में। ठीक है, तो कंटेम्प्रेरी सोसाइटी के कंटेम्प्रेरी स्ट्रक्चर में अगर हम समझने की कोशिश करें ना, तो ये उसका कॉन्टेक्स्ट है कि आज के दौर में मीनिंग ढूंढना इंसान के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि एक टाइम के बाद में, जैसा हम पूरी वीडियो में बात कर ही रहे हैं, एक टाइम के बाद में आपकी बेसिक नेसेसिटीज़ पूरी हो जाएंगी, आपकी प्रॉब्लम्स भी ठीक हो जाएं, आपकी सब कुछ ठीक हो जाए, ठीक है, आपका एक लाइफस्टाइल अच्छा बन जाए, उसके बाद क्या, उसके बाद ही तो रियल सफरिंग स्टार्ट होती है, उसके बाद ही तो प्रॉब्लम स्टार्ट होती है कि आपने कर तो लिया, अचीव कर लिया, जिस चीज़ के पीछे भाग रहे थे कॉन्टीन्यूसली वो आपने पा लिया, जिस लाइफस्टाइल के चक्कर में आप सब कुछ कर रहे थे वो भी आपको मिल गई, आपके पास में गाड़ी भी है, अपना घर भी है, सब कुछ है, तो अब क्या, now what, what will you do, अपनी लाइफ को फुलफिल कैसे करोगे आप, अब, अब एक मीनिंग कैसे दोगे, वो सब कुछ कर लिया, अब क्या।
आप अपने आप को खुशी देने का या तो यही एक आ, मतलब बनता है, या तो एक यही ऑप्शन बचता है कि आप बस चीज़ें खरीदते रहो और अलग-अलग चीज़ें अलग-अलग कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ करके अपनी लाइफ को भरते रहो, मीनिंग देते रहो। बट वो परमानेंट नहीं हो सकता, कभी भी नहीं, कभी भी परमानेंट नहीं हो सकता। उसके लिए आपको ढूंढना पड़ेगा कोई भी ऐसा काम, कोई ऐसा कोई ऐसा कोई एक्टिविटी जो कि प्रोडक्टिव हो, ठीक है, जो आपको एक लॉन्ग लास्टिंग खुशी दे सके, जो आपको लाइफ में कॉन्टीन्यूसली आगे बढ़ने के लिए हेल्प कर सके, आपको आगे बढ़ा सके और आपको अंदर से एक सब्सटेंस दे सके अपनी लाइफ में, जिस पे कि आप अपनी लाइफ को बेस कर सको और पूरी लाइफ अपनी जी सको। ये मेरा टेक है nihilism पे और इस तरीके से मैं समझता हूँ या मैं देखता हूँ nihilism को। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, कुछ ना कुछ मीनिंगफुल इससे सीखने को मिला हो। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो please do let me know कि और किन चीज़ों के बारे में हम बात कर सकते हैं, या अगर मुझसे कोई चीज़ें मिस हो गई हैं तो please comment down below, comment section में मुझे ज़रूर बताओ और uh, अपना व्यू दो कि कैसी आपको वीडियो लगी और क्या बेटर किया जा सकता है। So that's it from this video. I hope आपको अच्छी लगी हो and do share do share it with other people as well. And that's it. Bye bye guys, take care, have fun, bye.